Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं यहाँ पे कल का मार्केट कैसा रहने वाला है, कौन सा स्टॉक में फोकस कर सकते हैं और कौन सा स्टॉक ऐसे हो जाते हैं जहाँ पे इंट्राडे हो सकता है। और दोस्तों बहुत सारे व्यूअर्स के क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर यहाँ पे बिल के अंदर क्या हो रहा है, रेडिंगटन्स के स्टॉक के अंदर क्या हो रहा है, और बहुत सारे लोगों के पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहे हैं। जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हैं बहुत सारे मेंबर्स ने यहाँ पे प्रॉफिट किया इंडिया मार्ट के अंदर, या तो यहाँ पे नौकरी का स्टॉक के अंदर, या तो फिर यहाँ पे ट्राइडेंट के अंदर। तो दोस्तों मैं सिर्फ उनको यही बताना चाहूँगा, बहुत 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 बड़ा कॉन्ग्रेचुलेशन। ठीक है, मैं हमेशा दोस्तों बोलता हूं कि यहाँ पे दिल से ट्राई करता हूं कि आपके लिए यहाँ पे अच्छे से अच्छा स्टॉक लाऊं और एक सही लेवल पे लाने की जरूर कोशिश करूं। ओके, तो अगर किसी ने प्रॉफिट किया डेफिनेटली बहुत बड़ा कॉन्ग्रेचुलेशंस। और एक बात दोस्तों लास्ट पॉइंट बताना चाहूंगा, यहाँ पे मैंने ये वीडियो के अंदर नौकरी का स्टॉक के अंदर सिर्फ यहाँ पे भूल से यानी कि बाय मिस्टेक से मैंने हंड्रेड पॉइंट्स की रैली बोली थी। ठीक है, हालांकि वन थाउजेंड पॉइंट्स की रैली है, पर्सन यहाँ पे डेफिनेटली मेरे को करेक्ट किया है, लेकिन दोस्तों उनका भी इंटेंशन यही था कि यहाँ पे पता चलना चाहिए कि हमारी एनालिसिस कैसी होती है। ठीक है, तो एक बार दोस्तों जाके वीडियो जरूर देख सकते हैं। ओके, तो दोस्तों मैंने यहाँ पे हाल ही में दो यहाँ पे वीडियो रखे, अगर नहीं देखे जाके जरूर देखिएगा। I R C T C को छोड़ के यहाँ पे कौन सा ऐसा स्टॉक दिखना चाहिए जो आपको यहाँ पे अच्छे रिटर्न देके जा सकता है, और यहाँ पे एक बेस्ट छोटू स्टॉक जहाँ पे सरकार ने बहुत बड़ा कदम उठाया जिसकी वजह से ये स्टॉक के अंदर बहुत बड़ी रैली आती हुई दिखाई दी, ये स्टॉक आप जाके जरूर देख सकते हैं। ओके, अब अगली बात करनी चाहिए दोस्तों, अभी ध्यान से सुनेगा जो बोलने वाला हूँ, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाते हैं। ओके, आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे कल जो था एडजस्ट निफ्टी पॉजिटिव में था, ठीक है, लेकिन मैंने आपको यही बताया था कि मार्केट फॉल करने वाला है, और आप दोस्तों देख सकते हैं निफ्टी फॉल किया कि नहीं किया, डेफिनेटली किया मॉर्निंग के अंदर, हालांकि बाद में रिकवरी जरूर है लेकिन मॉर्निंग में फॉल करता हुआ जरूर दिखाई दिया। तो हमेशा दोस्तों बोलता हूँ एनालिसिस को देखिए, समझिए, फोकस कीजिए, तो ही आपको पता चलेगा आपको करना क्या है। ओके, अब दोस्तों सेकंड पॉइंट की बात करें, आप ध्यान से सुनिएगा, और एक पॉइंट है जो बहुत सारे रिटेल निवेशक को कंफ्यूज करते हैं, उसके बाद मैं आपको मार्केट का पॉइंट बताऊंगा। ठीक है, सी मेंबर्स, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये स्टॉक में यहाँ पे सिक्सटी परसेंट की डिलीवरी है, सर ये स्टॉक के अंदर यहाँ पे नाइंटी परसेंट की डिलीवरी है, तो क्या ये स्टॉक मोमेंटम क्यों नहीं करा? ओके, तो दोस्तों एक जैकपॉट मंत्र है, मैंने बहुत सारे पुराने मेंबर्स को बोला है, फिर से बताना चाहूंगा, ध्यान से सुनिएगा। ठीक है, हमेशा ये ध्यान में रखना चाहिए कि बहुत सारी जो डिलीवरी परसेंटेज होती है इंट्राडे के अंदर यानी कि पर डे के अंदर, ठीक है, तो उसका मीनिंग नहीं होता कि यहाँ पे सभी लोग खरीदारी करें। ओके, जैसे कि दोस्तों एक सिंपल सा एग्जांपल है, ध्यान से देखिएगा। आज यहाँ पे नौकरी का जो स्टॉक आपको दिखाई दे रहा है यानी कि इन्फोएज, ये स्टॉक यहाँ पे नाइन परसेंट ऊपर गया, लेकिन स्टॉक के अंदर डिलीवरी परसेंटेज कितनी है, ठीक है, यहाँ पे देख लेते हैं। इन्फोएज के अंदर डिलीवरी परसेंटेज सिर्फ नाइन पॉइंट सिक्स फाइव यानी कि दस परसेंट से भी कम यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज है, लेकिन स्टॉक कहाँ तक गया, टेन परसेंट अप्रोक्स जाता हुआ दिखाई दिया। सेकेंड दोस्तों स्टॉक बात करना चाहिए इन्फोसिस, ठीक है, इन्फोसिस देख सकते हैं पॉइंट एटी परसेंट डाउन है, यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज क्या है सिक्सटी की, पॉइंट समझ में आ रहा है? तो दोस्तों ऐसा मत सोचिएगा कि सर डिलीवरी परसेंटेज ज़्यादा है तो वो स्टॉक ऊपर क्यों नहीं जा रहा। आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे इन्फोसिस काफ़ी टाइम से यहाँ पे ऊपर के लेवल से पीट रहा है, ठीक है। स्टॉक ने एक टाइम पे हाई बनाया था सेवनटीन फिफ्टी फाइव, अभी स्टॉक फिसल रहा है। ओके, तो सिर्फ पॉइंट ये ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि अगर डिलीवरी परसेंटेज हाई होती है, अगर स्टॉक फिसलता है, इसका मीनिंग लोग थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग करें। फिर से रिपीट कीजिए दोस्तों, लोग थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग करें, ये आपको ध्यान में होना चाहिए। ओके, तो पॉइंट दोस्तों क्या हो जाता है, मेन पॉइंट क्या हो जाता है कि हमेशा ध्यान में रखिए जितनी कम डिलीवरी परसेंटेज होती है उतने चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं कि लोग वहां पे ट्रेडिंग करना चाहते हैं, वहां पे प्रॉफिट करना चाहते हैं, वहां पे स्टॉक को अपसाइड खींचना चाह रहे हैं। ओके, कोई भी दोस्तों स्टॉक ले लीजिए, नॉन सर्किट वाला स्टॉक, ठीक है, जिसमें सर्किट नहीं हो, कोई भी स्टॉक पाँच परसेंट, तीन परसेंट, छः परसेंट ऊपर हो, वो स्टॉक की आप डिलीवरी परसेंटेज देख लीजिए, आपको हमेशा कम ही दिखाई देगी, ठीक है। और जो स्टॉक यहाँ पे बहुत ज़्यादा मोमेंटम नहीं कर रहा है उसकी डिलीवरी परसेंटेज हमेशा ज़्यादा ही दिखाई देगी, ये आप डेफिनेटली जाके ज़रूर देख सकते हैं। क्लियर हो गया? तो ऐसा दोस्तों मत सोचिएगा कि यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज ज़्यादा यानी कि स्टॉक को बहुत जल्दी रैली आने वाली है। क्लियर? अब अगली बात करनी चाहिए कि सर यहाँ पे निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर क्या हो रहा है। सर अभी यहाँ पे क्या करना चाहिए? सी मेंबर्स, मैंने कल भी बोला था कि यहाँ पे डाउ जोन्स जो है वो नेगेटिव है और आज भी देखोगे तो डाउ जोन्स यानी कि अमरीकी बाजार नेगेटिव है। ओके, तो निफ्टी जो है वो थोड़ा सा वीक रह सकता है। अब दोस्तों थोड़ा पॉइंट चेंज है, वो ध्यान से सुनेगा, ठीक है। आज यहाँ पे जो निफ्टी है कंपलसरी सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड को टच करना चाहिए था। क्यों चाहिए था? क्योंकि ग्लोबल मार्केट में बहुत बड़ी ऑलरेडी बिकवाली आ चुकी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ऊपर के लेवल से फॉलिंग ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है, लेकिन निफ्टी का निफ्टी आप देख सकते हैं अपसाइड पे स्टक हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, अपसाइड पे स्टक हो रहा है, ये गिरना नहीं चाहता है। तो अगर आप देखोगे ग्लोबल मार्केट वो गिर चुके हैं, ठीक है, गिरना स्टार्ट हो चुके हैं, लेकिन निफ्टी गिरना नहीं चाहता, यानी कि बहुत ज्यादा स्ट्रांग दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इसकी वजह से कुछ स्टॉप लॉस भी हिट होते हैं। तो मैं ये दोस्तों बोलूंगा कल यहाँ पे एक्सपायरी है तो यहाँ पे नो ट्रेड जोन बनता है। क्या दोस्तों फिर से बताना चाहूंगा, मार्केट कंफ्यूजिंग है, नो ट्रेड जोन बनता है। ओके, क्यों ऐसा? क्योंकि ग्लोबल मार्केट वीक है, लेकिन इंडिया जो निफ्टी है वो ग्लोबल मार्केट से साथ जाना नहीं चाहता। और इवन निफ्टी देखोगे तो यहाँ पे अस्सी का आर एस आई है तो भी फिसलना नहीं चाहता, और निफ्टी वर्टिकल मोमेंटम कर चुका है तो भी फिसलना नहीं चाहता। ओके, तो काफी कंफ्यूजिंग ट्रेंड है और मेरे हिसाब से ये ट्रेंड को थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, ज्यादा बेटर रह सकता है, क्योंकि निफ्टी वॉलेटाइल आपको प्रॉपर दिखाई दे सकते हैं जैसा कि आज हुआ, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी का fifteen minutes chart, Nifty fall किया, ऊपर गया, फॉल किया, फिर ऊपर गया। ओके, ये बहुत ही ज्यादा वॉलेटाइल चार्ट हो जाता है। पॉइंट समझ में आ रहा है? तो क्लियर कट मेरे हिसाब से निफ्टी बैंक निफ्टी को एक दो दिन के लिए अवॉइड जरूर करना चाहिए। हालांकि दोस्तों सर पूछे कि सर यहाँ पे निफ्टी का फॉलिंग चैनल कब स्टार्ट हो सकता है? सी मैंने पहले ही बता दिया था सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, लेकिन ये हर बार सस्टेन करने की कोशिश करे, लेकिन जब भी यहाँ पे निफ्टी सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के बिलो क्लोजिंग देगा, दोस्तों वर्ड सुनिएगा, बिलो क्लोजिंग देगा, ये प्रॉपर डाउन ट्रेंड में स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर?
बात करनी चाहिए बैंक निफ्टी के अंदर, तो उसी बैंक निफ्टी ने आज बहुत यहाँ पे संभालने की कोशिश की है, ठीक है। अगर पूछे कि सर कल यहाँ पे मार्केट कैसा रह सकता है, मेरे हिसाब से रेंज बाउंड। क्यों? क्योंकि आज ही बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी हो चुकी थी निफ्टी के अंदर। ओके, तो पॉसिबल चांसेस है निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों ही कल रेंज बाउंड रह सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि मैं हमेशा दोस्तों यही बोलता हूँ कि एक दिन पहले अगर रेंज बाउंड होता है तो जो बोलते हैं ना यहाँ पे कि एक्सपायरी दिन यहाँ पे वॉलेटाइल मार्केट या तो ट्रेंडिंग मार्केट होता है। ओके, लेकिन एक दिन पहले अगर ट्रेंडिंग होता है तो यहाँ पे एक्सपायरी दिन यहाँ पे साइडवेज या तो यहाँ पे बोलते हैं पॉज मार्केट होता है। पॉइंट समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे दोस्तों आज देख सकते हैं बहुत बड़ा वॉलेटाइल था, तो कल यहाँ पे यानी कि एक्सपायरी दिन यहाँ पे साइडवेज मार्केट के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। क्लियर हो गया? ओके, तो मेरे हिसाब से दोस्तों नो ट्रेड जोन है, यहाँ पे आप शायद ट्रेड ना कीजिए, ज्यादा बेटर रह सकता है, या तो हेज करके चल सकते हैं। ओके, अब बात करनी चाहिए दोस्तों यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक कौन से हो जाते हैं। सी मेंबर्स अभी ध्यान से सुनिएगा, इंट्राडे स्टॉक के अंदर कल मैंने जो इंट्राडे प्रोवाइड किया था उसमें से यहाँ पे ग्रासिम काफी अच्छा मोमेंटम किया था, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ बात करनी चाहिए नए इंट्राडे स्टॉक के बारे में। सबसे पहला दोस्तों आपको देखना चाहिए यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक, ठीक है। कोटक अगर देखोगे तो यहाँ पे काफी बढ़िया यहाँ पे सस्टेन कर चुका है, तो रैली स्टार्ट होने वाली है कोटक के अंदर, ठीक है। तो पोजिशनल अगर कोई लेना चाहता है तो भी अच्छा स्टॉक है, वैसे स्लो स्टॉक है लेकिन अच्छा स्टॉक है, ठीक है। लेकिन कल इंट्राडे पॉसिबल हो सकते हैं जैसे एटीन थर्टी को ब्रेक करेगा। अब दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, अगर एटीन थर्टी को ब्रेक करता है, सस्टेन करता है फाइव मिनट्स तो ही ट्रेड कीजिएगा, वरना ट्रेड मत कीजिएगा। ओके, अगर एटीन थर्टी ब्रेक करता है तो यहाँ पे एटीन फोर्टी, एटीन फिफ्टी तक के टारगेट कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर आ सकते हैं। सेकंड दोस्तों स्टॉक हो चुका है यहाँ पे टाटा केमिकल का स्टॉक। अब दोस्तों ध्यान से सुनेगा जो बता रहा हूँ, ठीक है। एक पैटर्न होती है, बहुत सारे पूछते कि सर आ, हमको फ्यूचर्स कौन से स्टॉक में लेना चाहिए, सर हमको ऑप्शन कौन से स्टॉक में लेना चाहिए। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, ये जैकपॉट पॉइंट हो जाता है, क्लियर कट ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अब मान लीजिए कोई स्टॉक की फॉलिंग चैनल होती है, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉलिंग चैनल। ओके, अगर फॉलिंग चैनल होती है, स्टॉक बाद में यहाँ पे टी पैटर्न बनाता है, ठीक है, यहाँ पे टी पैटर्न। ओके, तो स्टॉक में चांसेस है कि नेक्स्ट डे को रिकवरी हो सकती है और पॉजिटिव रैली हो सकती है, जैसा कि आपको टाटा केमिकल के अंदर दिखाई दे रहा है। ओके, तो अगर किसी ने बी टी एस टी किया है बहुत ही बढ़िया क्वालिटी पॉइंट हो जाता है, अगर किसी ने नहीं किया है तो भी ये स्टॉक ट्रेंडिंग बन सकता है। ओके, तो कल यहाँ पे चांसेस है कि एट थर्टी फाइव को क्रॉस करते ही एट फोर्टी फाइव, एट फिफ्टी शायद ये स्टॉक जा सकता है। हालांकि वन टू टू पॉइंट्स के लिए देखेंगे, यानी कि एक से दो परसेंट के लिए, लेकिन ये स्टॉक अपसाइड जा सकता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी, यहाँ पे, ठीक है, ये स्टॉक ने यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर बनाया, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यानी कि स्टॉक अपसाइड जाना नहीं चाहता, फॉल करने वाला है। ये दोस्तों डॉजी कैंडल होती है, ठीक है। अगर मान लीजिए बीच में होता है तो डॉजी होती है, अगर ऊपर के लेवल से नीचे सर्कल बनता है, ठीक है, यानी कि क्लोजिंग नीचे देता है तो इन्वर्टेड हैमर, जैसा कि आपको यहां पे दिखाई दिया, ऑलमोस्ट इन्वर्टेड हैमर है।
ओके, तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये सभी ट्रेंड ध्यान में रखिएगा। मैंने आपको जो कैंडल स्टिक पैटर्न होती है, ठीक है, मैंने आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट के अंदर समझा दी है, आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं, ठीक है, टेक्निकल ऑफ स्टॉक के अंदर कैंडल स्टिक पैटर्न, तो आपको सभी पैटर्न समझ में आ जाएगी कि सर कहाँ पे खरीदारी करनी है, सर कहाँ पे खरीदारी नहीं करनी है। ओके, तीसरा दोस्तों स्टॉक हो चुका है TATA CONSUMER का स्टॉक। आप दोस्तों देख सकते हैं TATA CONSUMER, इसने यहाँ पे एक टी पैटर्न बनाई है। ओके, यहाँ पे यानी कि नीचे से वो पुल बैक हो गया है, यानी कि नीचे से बाइंग बहुत ज़्यादा स्टॉक के अंदर आ रही है। ओके, तो आठ सौ इक्यावन को ब्रेक करते स्टॉक यहाँ पे आठ सौ छियासी, आठ सौ नवासी तक जा सकता है। स्टॉक के अंदर एक से डेढ़ परसेंट की तेजी आ सकती है, तो ये स्टॉक भी देखा जा सकता है। चौथा और आखिरी स्टॉक हो चुका है दोस्तों हिंडलको का स्टॉक, ठीक है। अब हमेशा दोस्तों ध्यान में रखिएगा कि जो माराबुजू कैंडल होती है, यानी कि प्रॉपर फॉलिंग चैनल या प्रॉपर राइजिंग चैनल, ओके, तो स्टॉक में चांसेस है कि स्टॉक फॉल कर सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये proper marubozu in falling side है, ठीक है। तो जैसे ही चार सौ पचपन को ब्रेक करेगा स्टॉक यहाँ पे चार सौ पचास तक ये जाता हुआ दिखाई दे सकता है, तो ये स्टॉक भी देखा जा सकता है सेलिंग साइड के अंदर ये स्टॉक फॉल कर सकता है। ओके, तो कल के लिए चार स्टॉक है, चारों चार स्टॉक को डेफिनेटली फोकस कर सकते हैं। अब दोस्तों I am sure आपको वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो समझ में आ रहा है, जो मैं आपको हर एक पॉइंट समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर भी डाउट रहता है दोस्तों बिंदास पूछिएगा, कोई भी डाउट है डेफिनेटली पूछ सकते हैं। ऑल इन ऑल कि सर यहाँ पे क्या करना चाहिए, सर कोई स्टॉक के अंदर प्रॉफिट बुकिंग करो, सी अगर इंटरेस्टेड है तो कर सकते हैं। अगर पूछे सर कौन सा सेक्टर लो, I T sector लीजिए। I T sector में दस से पंद्रह परसेंट, उससे ज़्यादा मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता प्रॉफिट बुक करे, ठीक है। अगर आप करना है तो कर सकते हैं, लेकिन I T sector के अंदर कुछ प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, ओके, जैसे कि इन्फोसिस हो गया, T C S T C S, Tech Mahindra, Wipro हो गया, वहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, तो वो सेक्टर आप फोकस कर सकते हैं। थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग कीजिए, नीचे के लेवल पे वही दस से पंद्रह परसेंट ऐड कर दीजिए, आपको ही अच्छे प्रॉफिट मिल सकते हैं। ओके, और अगर पूछे सर कहाँ पे ऐड करूँ, ट्वेंटी डीएमआ या फिफ्टी डीएमआ या हंड्रेड डीएमआ पे सपोर्ट लेता है डेली बेसिस पे, वहां पे ऐड कर सकते हैं। क्लियर हो गया? अब दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो डेफिनेटली लाइक कीजिए, आपके लिए ही मेहनत करता हूँ, आपके लिए ही अच्छे से अच्छे स्टॉक लाने की हर बार कोशिश करता हूँ, तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पे दोस्तों फटाफट ले लेते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ एंड डेटा के बारे में। सी मेंबर्स, मैंने आज ऑलरेडी दो वीडियो रख दिए, ठीक है, तो शायद मे बी ये वीडियो जो होगा वो स्प्लिट होगा, मे बी वीडियो स्प्लिट नहीं होगा। I am sure ये वीडियो शायद लंबा हो चुका होगा, लेकिन अगर स्प्लिट नहीं हुआ तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी दो वीडियो रख दिए होंगे, इसकी वजह से मे बी ये स्प्लिट नहीं हुआ होगा। ओके, लेकिन मैं ट्राई करूंगा आपके लिए यहाँ पे अच्छे थोड़ा प्रॉपर बताने की कोशिश करूँ ताकि आप लोगों को भी कुछ समझ में जो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। ओके, अब अगला पॉइंट हो जाता है कि sir F I D A के डेटा कैसे हैं। सी एफ आई के डेटा नेगेटिव है, और जब भी एफ आई के डेटा नेगेटिव होते हैं मार्केट में कुछ प्रॉब्लम आता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, निफ्टी फिसलने की कोशिश की लेकिन बाद में रिकवरी की, और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो डी I है उन लोगों ने यहाँ पे बहुत ज़्यादा बाइंग नहीं की, बहुत ज़्यादा सेलिंग नहीं की, पॉइंट सिक्स यानी कि पॉइंट सिक्सटी लैक्स आप बोल सकते हैं, सिक्सटी लैक्स की यहाँ पे कुछ खरीदारी करते हुए दिखाई दी है डी I यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर।
ओके, सेकेंड दोस्तों बात करनी चाहिए, अब ये ध्यान से सुनेगा, बहुत ही बड़ी न्यूज़ हो जाती है, ठीक है। मैंने आपको एक दिन पहले भी बताया था कि यहाँ पे I R C T C कुछ नए प्लान्स करने वाली है। तो आप देख सकते हैं I R C T C to launch India first luxury cruise liner from eighteen September, ठीक है, यानी कि कुछ बुकिंग होती हुई दिखाई दे सकती है लग्जरी क्रूज की। ओके, तो दोस्तों ये न्यूज़ की वजह से शायद स्टॉक में कुछ मोमेंटम आ सकती है। लेकिन दोस्तों अभी जो बताने वाला हूँ वो ध्यान से सुनिए। I R C T C आज यहाँ पे फॉल क्यों किया, ठीक है, डेफिनेटली क्वेश्चन होता है कि सर I R C T C आज क्यों फॉल किया, आज तो ऊपर जाना चाहिए था। सी मेंबर्स, आज यहाँ पे स्टॉक ऊपर जरूर था, ठीक है, आप देख सकते हैं स्टॉक गैप अप ही ओपन हुआ था, प्लस साइड पे दो परसेंट था, लेकिन फिसला क्यों? क्योंकि stock F N O ban के अंदर आ चुका है। दोस्तों फिर से रिपीट कीजिए, एफ एन ओ बैन यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर आप ट्रेड नहीं कर सकते। अगर कोई भी स्टॉक ऐसा होता है, मान लीजिए स्टॉक रैली कर रहा है, ठीक है, स्टॉक अपसाइड पे अपसाइड जा रहा है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन अगर अचानक से एफ एन ओ बैन के अंदर आ जाता है, यानी कि आप फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेड नहीं कर सकते, तो लोग यहाँ पे पैनिक हो जाते हैं, अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि कोई नई पोजीशन एफ एन ओ के अंदर बना नहीं सकते। इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से प्रॉफिट बुकिंग आती है और यही आपको दिखाई दिया है। ओके, तो कल दोस्तों अगर स्टॉक ऊपर भी जाता है तो शायद यहाँ पे sideways to down trend रह सकता है। तो अगर कोई शॉर्ट टर्म का नजरिया है तो यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखिए, या तो फिर स्टॉक में यहाँ पे थर्टी टू हंड्रेड या थर्टी वन हंड्रेड के आसपास से आप खरीदारी कर सकते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। जैसे ही एफ एन ओ बैन से बाहर आता है दोस्तों ये स्टॉक फिर से रैली करेगा, ये ध्यान में रखिएगा। ओके, तो एक दो दिन में भी साइडवेज जा सकते हैं स्टॉक, लेकिन फिर से रैली कर सकता है, ये ध्यान से सुनेगा। ओके, अब बात करें दोस्तों हीरो मोटर के अंदर, ठीक है, हीरो मोटर यहाँ पे एक्सपोर्ट यहाँ पे इंक्रीज करने वाला है, थ्री थाउजेंड करोड़ का उनका रेवेन्यू यहाँ पे टारगेट है by F Y twenty four, ठीक है। तो इनका जो यहाँ पे रेवेन्यू होगा वो बढ़ेगा, यानी कि कंपनी का प्रॉफिट बढ़ेगा, यानी कि स्टॉक की प्राइस बढ़ेगी। लेकिन लेकिन दोस्तों हमेशा ध्यान में रखिए, मैं आपको हर एक पॉइंट सही बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। अगर आप मेरे से पूछे सर हीरो स्टॉक कैसा है, बिल्कुल भी बेकार स्टॉक है, ठीक है, ये स्टॉक में आपको नहीं रहना चाहिए। हालांकि दोस्तों किसी को मतलब फीलिंग हो जाती है कि सर ये तो स्टॉक अच्छा है, सी स्टॉक डेफिनेटली अच्छा है, लेकिन क्या प्रॉफिट दे रहा है? ओके, मैं हमेशा देखता हूँ क्या प्रॉफिट दे रहा है। आप खुद दोस्तों देख सकते हैं स्टॉक स्लो है और वॉलेटाइल बहुत ज्यादा है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जब कोविड नहीं आया था तभी भी स्टॉक फिसला था, दो हज़ार सत्रह से स्टॉक पिटाई कर गया था और अभी भी दो हज़ार सत्रह का हाई को क्रॉस नहीं किया है। ओके, तो ऐसे दोस्तों स्टॉक बहुत ही स्लो होते हैं, आपको ही टेंशन लाते हैं, जैसे कि I I T C के अंदर हुआ है, ठीक है। तो हो सके तो ऐसा स्टॉक जो स्लो है, वेरी स्लो है, वॉलेटाइल है, अवॉइड कीजिए, ज़्यादा बेटर रह सकता है। अब दोस्तों multi dollar question, Vodafone Idea का स्टॉक आज यहाँ पे तेरह परसेंट क्रैश करता हुआ दिखाई दिया, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अपने हाई लेवल से स्टॉक थर्टीन परसेंट क्रैश हुआ है, ठीक है। क्यों ऐसा?
क्योंकि दोस्तों रिलीफ पैकेज आज कुछ भी नहीं आया, ठीक है। माना यह जा रहा था कि यहाँ पे टेलीकॉम सेक्टर को कुछ यहाँ पे रिलीफ पैकेज आ सकता है, जैसे कि टेक्सटाइल सेक्टर को मिला है, ओके। लेकिन आज यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ, इसकी वजह से वोडाफोन आइडिया का स्टॉक यहाँ पे क्रैश होता हुआ दिखाई दिया। तो दोस्तों मैं हमेशा यही बोलता हूँ कि आपको थोड़ा कॉशियस रहना चाहिए। वोडाफोन आइडिया जैसे स्टॉक के अंदर अगर आपकी प्राइस आ जाती है eight rupees, nine rupees, ten rupees, आपको एग्जिट कर लेना चाहिए, ओके। अगर कोई यहाँ पे रिलीफ पैकेज को सुन के यहाँ पे स्टॉक के अंदर एंट्री की होगी वो डेफिनेटली फंसा होगा ऊपर के लेवल से। पॉइंट समझ में आ रहा है? तो सिर्फ ये ध्यान में रखिएगा दोस्तों, ये न्यूज़ बेस्ड स्टॉक है, अगर न्यूज़ नेगेटिव आई स्टॉक सीधा क्रैश करेगा और वो ही आपको दिखाई दे रहा है। क्लियर? ओके। अब पूछे कि सर क्या हो सकता है स्टॉक के अंदर? सी अभी भी स्टॉक यहाँ पे है, होल्ड किया जा सकता है, लेकिन अगर आप लॉस में है तो होल्ड कर सकते हैं, वरना तो फिर मेरे हिसाब से यहाँ पे एग्जिट कर लीजिए, ज़्यादा सेफ रह सकता है, क्योंकि फिर से कोई न्यूज़ आ गई फिर से स्टॉक पीटेगा, ओके। तो डेफिनेटली अगर आप लॉस में तो यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं, चांसेस है कि कुछ भी आ जाता है यहाँ पे रिलीफ आ जाती है फ्यूचर में भी, भले यहाँ पे नहीं है फ्यूचर में आ जाती है तो शायद ये स्टॉक ऊपर जा सकता है। अब दोस्तों ये ये और एक मल्टी डॉलर क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे पीएलआई स्कीम एक नई आने वाली है, वो है वोल्टास के बारे में। Blue Star among the A C biggest planning to invest three thousand crore, okay, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों ये स्कीम किसके लिए है? ये स्कीम उनके लिए जो यहाँ पे एसी के कंपोनेंट्स बनाती है, ओके, यानी कि ब्लू स्टार हो गया, वोल्टास का स्टॉक हो गया, और यहाँ पे डिक्सोन का भी स्टॉक हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डिक्सोन का भी नाम आ रहा है, ओके। और डिक्सोन भी कुछ यहाँ पे नए इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स बनाती है, यानी कि पार्ट्स बनाती है। तो अगर आप दोस्तों वोल्टास का स्टॉक देखने जाए, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, वोल्टास का नाम है यहाँ पे, तो दोस्तों हमेशा ध्यान में रखिए कि बड़े प्लेयर को कुछ न्यूज़ एडवांस में पता चल जाती है, उसकी वजह से वो पहले से इन्वेस्ट कर लेते हैं। और हम लोगों ने दोस्तों वोल्टास के अंदर निवेश भी किया था, हम लोगों ने ट्रेड किया था एज अ जैकपॉट स्टॉक तरीके, अगर हम हमारे व्हाट्सएप मेंबर जानते होंगे, ठीक है, और उन लोगों ने कुछ प्रॉफिट भी डेफिनेटली कमाया होगा हमारे व्हाट्सएप मेंबर्स ने, ठीक है। तो आप दोस्तों देख सकते हैं स्टॉक ने काफ़ी अच्छी मोमेंटम की, लेकिन दोस्तों ध्यान में ये रखना चाहिए स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली अच्छा है, लेकिन अभी थोड़ा वीक आता है, ठीक है, थोड़ा फॉल आता है, बाद में अगर एंट्री करना चाहते हैं for a long term of course तो डेफिनेटली कर सकते हैं, वरना फिर आप यहाँ पे डिक्सोन के अंदर ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों डिक्सोन मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया सपोर्ट ले रहे हैं, ये स्टॉक ऊपर जल्दी आ सकता है और जल्दी अच्छी रिटर्न दे सकता है, ओके। तो दोस्तों ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज़ की वजह से फोकस में रह सकते हैं। अब फटाफट यहाँ पे क्वेश्चन ले लेते हैं, सर भेल के अंदर क्या हो रहा है? सी मेंबर्स, अब भेल का स्टॉक देखने जाए तो यहाँ पे एक रिकवरी हो रही है, यहाँ पे एक बार देख लेते हैं। ओके, स्टॉक ने दो सौ डीमा को बहुत ही अच्छे से सपोर्ट लिया है और स्टॉक रिकवरी कर रहा है। एक हाई चांसेस है स्टॉक साठ तक पहुंच सकता है, ठीक है, साठ, और अगर ये सस्टेन किया तो यहाँ पे पैंसठ, अड़सठ तक भी जा सकता है। अगर है होल्ड कर सकते हैं, मेरे हिसाब से दो वीक के अंदर, मैक्सिमम टू वीक्स के अंदर ये स्टॉक शायद यहाँ पे साठ को टच जरूर करना चाहिए, ओके। तो है तो डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं, और अगर किसी ने एवरेज नहीं किया है, कोई ऊपर के लेवल से फंसा है तो यहाँ पे एवरेज भी कर सकते हैं। मेरे हिसाब से स्टॉप लॉस रखना चाहिए पचपन का, और माफ़ कीजिएगा तिरेपन का, और टारगेट आप साठ का रख सकते हैं। शॉर्ट एंड स्वीट में यहाँ पे बहुत ही जल्द ऊपर आ सकता है, ओके। और बात करनी चाहिए दोस्तों रेडिंगटन के बारे में।
जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं रेडिंगटन का स्टॉक। अब दोस्तों मैंने आपको कल ही बताने की कोशिश की थी, रादर परसों यहाँ पे, कि रेडिंगटन का स्टॉक जो है वो यहाँ पे हंड्रेड डे में इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक बार स्टॉक यहाँ तक ज़रूर फिसलेगा, ठीक है, यहाँ तक, लेकिन बाद में रिकवरी करेगा। तो आज रिकवरी की कि नहीं की, ओके। तो हमेशा ध्यान में रखिए दोस्तों, सपोर्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। जैसा कि ट्वेंटी डे पे सपोर्ट लेता है, अगर नहीं चलता है तो यहाँ पे फिफ्टी डे पे लेता है, वहाँ पे कंसोलिडेट किया, वहाँ पे नहीं चला तो यहाँ पे हंड्रेड डे पे सपोर्ट लेता है, ओके। अब अगर दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, अगर ये साइडवेज टू अप ट्रेंड में जाता है, ठीक है, तो स्टॉक फिर से वन सिक्सटी वन एटी तक आ सकता है। और मैंने दोस्तों यहाँ पे आज ही के दिन यहाँ पे जी न्यूज़ के अंदर सुना है कि यहाँ पे ये स्टॉक के टारगेट वन सिक्सटी वन एटी हो सकते हैं आने वाले छः महीने के अंदर, ठीक है। तो हम लोगों ने रिकमेंडेड किया है अपने लिए, ऐसा नहीं है, यहाँ पे जी न्यूज़ वाले भी यहाँ तो बड़े बड़े प्लेयर्स भी यहाँ पे रिकमेंडेड करते हैं। अच्छा स्टॉक है, अच्छा I T stock है, सिर्फ यहाँ पे बोलते हैं ना बोनस हो गया, स्प्लिट हो गया, उसकी वजह से कुछ प्रॉफिट बुकिंग आई है, लेकिन स्टॉक फिर से ऊपर जा सकता है। ओके, तो पैनिक नहीं करना है दोस्तों, क्वालिटी स्टॉक है, बिल्कुल भी पैनिक नहीं करना है। अब अगर दोस्तों हर एक लेवल पे पैनिक करोगे तो उसका मीनिंग नहीं है ना मेरे भाई। ओके, तो पैनिक नहीं करना है, स्टॉक फिर से यहाँ पे अच्छा लेवल आ सकता है। अगर एवरेज करना चाहते हैं एक दो दिन वेट कीजिएगा, अगर यहाँ पे सस्टेन करते हैं तो फिर एवरेज कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए दोस्तों यहाँ पे वीडियो क्लोज करता हूँ। और एक बार दोस्तों और एक बार बताना चाहूँगा, वीडियो लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा, और यहाँ पे हमारे लेटेस्ट दो वीडियो नहीं देखे मेरे भाई एक बार जाके ज़रूर देखिए, आपके लिए ही अच्छे स्टॉक है और मैंने हमेशा आपके लिए यहाँ पे अच्छे प्रॉफिट देने की दिल से कोशिश की, एक बार जाके ज़रूर देख सकते हैं। ओके, और अगर टेलीग्राम के अंदर नहीं है जाके जुड़िए, सर्च कीजिए my stock market funda Telegram channel के अंदर। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।